आज हम देखेंगे परिमेय संख्याओं की तुलना से संबंधित मिथ्या धारणा और तुलना करने की एक आकर्षक विधि। मिथ्या धारणा, निम्नलिखित में से कौन सी परिमेय संख्या यानी रैशनल नंबर ऋण इक्कीस बटे अठारह से बड़ी है? बच्चे अक्सर चिन्हों को नजरअंदाज कर परिमेय संख्याओं की तुलना करते हैं। यह तुलना करने की एक गलत समझ है। बच्चे देखते हैं कि ऑप्शन एक में दिया हर सवाल में दिए हर के बराबर है और 30 21 से बड़ी संख्या है, इसलिए वे सोचते हैं कि ऑप्शन एक सही जवाब है। दरअसल यह एक गलत जवाब है, क्योंकि अगर हम ऋण इक्कीस बटे अठारह और ऋण तीस बटे अठारह को संख्या रेखा पर अंकित करेंगे तो यह पता चलता है कि ऋण तीस बटे अठारह ऋण इक्कीस बटे अठारह के बाईं ओर है, इसलिए ऋण तीस बटे अठारह ऋण इक्कीस बटे अठारह से छोटी परिमेय संख्या है। तुलना निम्न प्रकार से भी की जा सकती है। यहाँ चिन्ह के बिना मान 30 21 से बड़ा है। जब हम चिन्ह लगाते हैं तो तुलना के चिन्ह का विरुद्ध चिन्ह रखते हैं। इस तरह से ऋण 30 ऋण 21 से छोटा है। इनकी तुलना संख्या रेखा पर भी की जा सकती है। संख्या रेखा पर ऋण 30 ऋण 21 के बाईं ओर है, इसलिए ऋण 30 ऋण 21 से छोटा है। इसी तरह कुछ बच्चे यह सोचते हैं कि ऑप्शन दो में दी परिमेय संख्या ऋण इक्कीस बटे सत्रह और सवाल में दी परिमेय संख्या ऋण इक्कीस बटे अठारह का अंश बराबर है और चूंकि ऑप्शन दो में दिए परिमेय संख्या का हर छोटा है, इसलिए यह बड़ी परिमेय संख्या होगी, इसलिए वे ऑप्शन दो जवाब देते हैं, लेकिन यह भी एक गलत जवाब है। तुलना निम्न प्रकार से भी की जा सकती है। पहले हम इनका चिन्ह नजरअंदाज करेंगे। चिन्ह नजरअंदाज करने पर हम देखते हैं कि दोनों संख्याओं का अंश समान है, लेकिन हर अलग-अलग है। ऐसी स्थिति में जिस परिमेय संख्या का हर बड़ा वह छोटी परिमेय संख्या और जिस परिमेय संख्या का हर छोटा वह बड़ी परिमेय संख्या होती है, यानी कि यहाँ इक्कीस बटे सत्रह इक्कीस बटे अठारह से बड़ी है। अब यहाँ भी अगर हम चिन्ह लगाते हैं तो तुलना के चिन्ह का विरुद्ध चिन्ह रखना होगा, यानी कि ऋण इक्कीस बटे सत्रह ऋण इक्कीस बटे अठारह से छोटी है। ऑप्शन तीन में एक पूर्णांक दिया गया है। कुछ बच्चे यह नहीं समझ पाते कि पूर्णांक भी परिमेय संख्या ही है। इस तरह से ऋण एक को देखकर बच्चे यह सोचते हैं कि यह एक परिमेय संख्या नहीं है, इसलिए यह दिए सवाल का जवाब नहीं हो सकता। लेकिन दिए सवाल का सही जवाब है ऑप्शन तीन, क्योंकि प्रत्येक पूर्णांक एक परिमेय संख्या भी होती है, क्योंकि पूर्णांकों का हर एक लिखकर इन्हें p बटे q रूप में व्यक्त किया जा सकता है, जहां p और q दोनों पूर्णांक है और q शून्य के बराबर नहीं है।
आइए परिमेय संख्याएँ ऋण इक्कीस बटे अठारह और ऋण एक या ऋण एक बटे एक की तुलना करें। यहाँ अगर हम ऋण एक बटे एक के अंश और हर दोनों को 18 से गुणा करें तो हमें ऋण एक बटे एक की तुल्य परिमेय संख्या ऋण अठारह बटे अठारह प्राप्त होगी। चूँकि हर समान है, इसलिए हम अंशों की तुलना करेंगे। ऋण 21 ऋण 18 से छोटा है, इसलिए ऋण इक्कीस बटे अठारह ऋण अठारह बटे अठारह से छोटा है, यानी कि ऋण इक्कीस बटे अठारह ऋण एक से छोटा है। अगर हम ऋण इक्कीस बटे अठारह को संख्या रेखा पर दर्शाते हैं तो यह देखा जा सकता है कि ऋण इक्कीस बटे अठारह का स्थान ऋण एक के बाईं ओर है। इस प्रकार भी हम कह सकते हैं कि ऋण इक्कीस बटे अठारह ऋण एक से छोटी है। इसलिए दिए सवाल का सही जवाब है ऑप्शन तीन। अब आइए देखते हैं परिमेय संख्याओं की तुलना करने की एक आकर्षक विधि। मान लीजिए हमें चार बटे तेरह और तीन बटे ग्यारह की तुलना करनी है। तुलना करने के लिए हम पहली परिमेय संख्या के अंश चार का दूसरी परिमेय संख्या के हर ग्यारह से गुणा करेंगे, जिससे हमें परिणाम प्राप्त होगा चवालीस। इसी तरह हम दूसरी परिमेय संख्या के अंश तीन का पहली परिमेय संख्या के हर तेरह से गुणा करेंगे, जिससे हमें परिणाम प्राप्त होगा उनतालीस। यहाँ हम देखते हैं कि चवालीस उनतालीस से बड़ी संख्या है, इसलिए हम कहते हैं कि चार बटे तेरह तीन बटे ग्यारह से बड़ी है। इसी तरह आइए ऋण बारह बटे पाँच और ऋण तेरह बटे छह की तुलना करें। अब यहाँ पहली संख्या के अंश ऋण बारह का दूसरी संख्या के हर छह से गुणा करने पर ऋण बहत्तर यह परिणाम प्राप्त होता है और दूसरी संख्या के अंश ऋण तेरह का पहली संख्या के हर पाँच से गुणा करने पर ऋण पैंसठ यह परिणाम प्राप्त होता है। चूँकि ऋण बहत्तर ऋण पैंसठ से छोटी है, इसलिए हम कह सकते हैं कि ऋण बारह बटे पाँच ऋण तेरह बटे छह से छोटी है। इसी तरह अगर हम नौ बटे बारह और तीन बटे चार की तुलना करते हैं तो यहाँ पहली संख्या के अंश नौ का दूसरी संख्या के हर चार से गुणा करने पर छत्तीस यह परिणाम प्राप्त होता है और दूसरी संख्या के अंश तीन का पहली संख्या के हर बारह से गुणा करने पर भी छत्तीस यही परिणाम प्राप्त होता है। दोनों स्थितियों में परिणाम बराबर है, इसलिए हम कहते हैं कि नौ बटे बारह बराबर तीन बटे चार। व्यापक रूप में मान लीजिए P बटे Q और R बटे S दोनों परिमेय संख्याएँ हैं जिनमें Q शून्य के बराबर नहीं है और S भी शून्य के बराबर नहीं है। इनकी तुलना निम्न प्रकार से की जा सकती है। वीडियो रोककर इसे समझें। यह तुलना करने की एक और आसान विधि है। इस विधि से परिमेय संख्याओं की तुलना मौखिक रूप से की जा सकती है। तो आज हमने देखी परिमेय संख्याओं की तुलना से संबंधित मिथ्या धारणा और तुलना करने की एक आकर्षक विधि।